सेकंड क्वेश्चन करते हैं। A is thrice as good as workman as B. A की कार्यक्षमता बी की कार्यक्षमता की तीन गुनी है, यानी ए और बी है। ए की कार्यक्षमता बी से तीन गुनी है। मैं मान लेता हूँ बी की वन है तो ए की कितनी रहेगी? तीन। Therefore he able to finish a piece of work in sixty days less than B. तो इसलिए वह काम को बी की तुलना में साठ दिन पहले करता है। देखिए बी की जो कार्यक्षमता है, काम करने की क्षमता है, वो ए की तीन गुनी है, इसलिए जो ए है वो बी की तुलना में साठ दिन पहले काम कर लेता है। तो ये क्या दिया हुआ है? एफिशिएंसी, ठीक है, और ये क्या दिया हुआ है? टाइम। टाइम का रेशो क्या होगा? वन रेशो थ्री, ठीक है। अब, अब आप देखिए ए का टाइम एक है, बी का टाइम तीन है, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस कितना हुआ? दो। बट एक्चुअल में डिफरेंस कितना दिया हुआ है? साठ दिन, ठीक है, क्योंकि जो ए है वो बी की तुलना में साठ दिन कम में काम करता है, ठीक है। तो ये डिफरेंस था, ये तीन दिन में काम करता है, ये एक दिन में, दो का डिफरेंस है, ये एक्चुअल में साठ दिन के इक्वल दिया हुआ है। तो वन यूनिट की किसके इक्वल रहेगा? तीस दिन के, ठीक है। अब आप इन दोनों के ए और बी के एक्चुअल टाइम को आप लिखिए। एक का मतलब यानी तीस दिन, ठीक है, और तीन का मतलब यानी नब्बे दिन, ठीक है। अब हमें टोटल वर्क निकालना है। टोटल वर्क क्या होता है? कैपेसिटी गुना टाइम करिए गुना, तीन की तीस के साथ नब्बे यूनिट, या फिर यहाँ से कर लीजिए एक की नब्बे के साथ नब्बे यूनिट। तो हमारे पास टोटल वर्क कितना आया? नब्बे यूनिट, ठीक है। यदि वे दोनों एक साथ काम करें तो काम कितने दिनों में ख़त्म हो जाएगा? टोटल वर्क हमें कितना दिया हुआ है? नब्बे यूनिट। ए और बी की कैपेसिटी कितनी है? तीन और एक चार यूनिट पर डे, पर डे। तो हमें निकालना है टोटल टाइम। टोटल टाइम किसके इक्वल होता है? टोटल वर्क डन बटे चार। तो हमारे पास आंसर आया साढ़े बाईस दिन। तो ये हमारा आंसर है। Option B is the right answer.